और ये जो उम्मीदे तूट रही है ना बिरुजगारी के चलते उस उम्मीद को जोरने के लिए हम नुकलें सरदार बल्लब भाई पटेल कॉंग्रेस पार्टी के नेता थे उन्होंने इस देश को और कॉंग्रेस पार्टी ने जोग्रफिकली भारत को जोर दिया और जब भी उसको तोरने की कोशिस की जाती है तो कॉंग्रेस पार्टी के नेता मजबूती से उसको निपटते हैं आप सब लोग लगातार जो है कवर कर रहे हैं भारत जोरो यात्रा को एक सवाल लोग बार-बार पूछ रहे हैं कि क्या जोरने के लिए निकले हैं हमारे पास फेविकॉल नहीं है और जो है हम फेविकॉइक भी ले करके नहीं चल रहे हैं भारत जोरो यात्रा का जो मेसेजिंग है उसमें सबसे पहले ये सवाल खुद से पूछना परेगा कि आपको आपकी कोई ऐसी चीज है जो टूटी है ये सवाल जब आप खुद से पूछेंगे तो इसका जवाब आपको मिलना शुरू हो जाएगा कि भारत जोरो यात्रा में हम क्या जोरने के लिए निकले हैं मेरे ख्याल से कोई भी नौजवान इस देश का जिसके पास सारी डिग्रियां है वो इंजिनेरिंग किया है, MBA किया है, PhD किया है, तमाम टेक्निकल एजुकेशन लेने के बाब जूद जब वो अपना CV ले करके जाता है और नौकरी नहीं मिलती है, तब उमीदें तूटती हैं उस नौजवान की, उस नौजवान के गर्ल फ्रेंड की या बॉइ फ्रेंड की, उसके मावाप की, उसके दोस्तों की और ये जो उमीदें तूट रही है न, बिरुजगारी के चलते, उस उमीद को जोरने के लिए हम निकले हैं जब आपको ये खवर आती है, या आपको ये वीडियो देखते हैं, कि किसी इनसान को उसके पहचान के चलते चाहे तिलक देखकर, या टोपी देखकर, उसके साथ मारपीट की जा रही है, उसकी टांगे तोर दी गई है, तब आपका दिल तूटता है उस तूटे हुए दिल को जोरने के लिए निकले हैं, इसमें हमको कोई confusion नहीं है सरदार बल्लब भाई पटेल कॉंग्रेस पार्टी के नेता थे, कॉंग्रेस पार्टी के प्रभावसाली नेता थे उन्होंने इस देश को और कॉंग्रेस पार्टी ने जोग्रफिकली भारत को जोड़ दिया है और जब भी उसको तोरने की कोशिस की जाती है तो कॉंग्रेस पार्टी के नेता मजबूती से उसको निपटते हैं कल हम लोग इंद्रा जी को याद करेंगे चाहे जान गवानी पर जाए जमीन जो देश से जुड़ा हुआ है कॉंग्रेस पार्टी को रहते हुआ उसको कोई नहीं तोर सकता है लेकिन जो जो जोग्रफिकली हमारा देश इकठा है वो इमोस्नली भी इकठा रहे है इमोशनली कठा होने का मतलब है कि हमारे पहचान के आधार पे, हमारे विचार के आधार पे, हमारे जिंदगी जीने के तौर तरीके के आधार पर, हमारी एकॉनमिक कंडिशन के आधार पर, हमारी भासा बोली के आधार पर कोई हमको बाट न सके और हम यह देखते हैं कि भारत में आज की तारीख में गरीब लगातार गरीब हो रहा है और गरीबों की संपत्ती लूट करके दो चार लोगों को मजबूत बनाया जा रहा है तो यह जो अमीडी गरीबी की खाई है उस खाई को हम पाटना चाहते हैं जिस तरीके से आज small scale medium scale industries बरबाद हो रहे हैं नौजवानों को नौकरिया नहीं मिल रही है लाखों पोस्ट जो है वो सरकारी छेतरों में खाली परे हुएं वेकेंसीज हैं उस उम्मीद को हम जोरना देश के अंदर हम देख रहे हैं कि लगातार राजनितिक कल्चर ऐसा बनता जा रहा है कि अपने विरोधियों को चुप कड़ाया जाता है और यह सवाल बार-बार लोग पूछते थे विपक्ष कहां है जो लोग देखना चाहते हैं आँख में सूर्मा लगागर के देख ल बिना किसी सोसल मीडिया या मीडिया के वो रहे उनका समर्थन जितना मिलना है वो मिले लेकिन हम सीधे लोगों तक पहुचेंगे जैसे महात्मा गांधी सीधे लोगों तक पहुचते थे आज राहुल जी सीधे लोगों तक पहुचने की कोशिस कर रहे हैं एक तो यह सवाल आज कोई भी इमानदारी से समझ सकता है कि कॉंग्रेस पार्टी एक मजबूत विपक्च की भूमी का सरकों पे निभा रही है और सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी निभा रही है कई बार यह confusion create किया जाता है यहां अतेलंगना में भी यह confusion है कि BJP से कौन लड़ेगा अबल तो BJP से लड़ने का क्या मतलब है अगर BJP से लड़ने का मतलब उसकी ही विचारधारा पे चलना है तो फिर वो कोई लड़ाई नहीं है उसको कहते हैं हमारे यहां कि सुडो बॉक्सिंग हो रहा है दिन में बॉक्सिंग करेंगे मीडिया स्टूडियो में बैठ करके बॉक्सिंग करेंगे और साम में पैग लड़ाएंगे तुम तुमारा हम हमारा इधर का बैग उधर उधर का बैग इधर यह कोई लड़ाई नहीं है विचारधारात्मक लड़ाई होती है और इस देश में ये विचार धारात्मक लड़ाई है गोड से और गांधी के बीच में और इस देश ने हमेशा गांधी को चुना है आज भी गांधी को चुनना परेगा और ये बात मैं आप से इमानदारी से साजा करना चाहता हूं जो राहुल जी के बारे में परसेप्शन बनाया गया लाखों करोडों खर्च करके और उस परसेप्शन के चलते जो हमारे दोस्त थे जो उनके धूर भी रोधी हुआ करते थे वो फोन करके कहते हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप लोग ये परसेप्शन इतनी जल्दी बदननी शुरू हो गई है इसलिए सत्ता में बैठे हो लोगों की खलबलाहट है और वो भारत जोरो यात्रा किसलिए हो रहा है इस पर नहीं बात कर रहे हैं जूता पर बात कर रहे हैं टी-शर्ट पर बात कर रहे हैं कंटेनर पर बात कर रहे हैं तो उनको जूता टी-शर् किलोमेटर जब हम चल चुके हैं हजारों लाखों करोड़ों आखों और चेहरों को जब हम पढ़ रहे हैं तो एक बात हम आपको कह सकते हैं विश्वास के साथ उदैपूर राजस्थान में जब कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं ने जिसको हम कहते हैं उदैपूर डिकलेडे आज जब हम पांचमें राज में आपके सामने बैठ करके बोल रहे हैं आज में विश्वास से बात कहते हैं कि यह यात्रा कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं कारकरताओं से आगे बढ़ करके आज के डेट में यात्रा देश की यात्रा बन चुकी है देश के लोगों की यात यौइ बन चुकी है और इस यात्रा का उद्देश को सामाजिक कि ओर एक साथ नहीं कि है कि देश जिस तरह से जमीन से जुड़ा हुआ है जमीर से भी हमारे सी कठा रहे इस या तर है आप सब झाल